Pathaan film के trailer रिलीज के बाद फाइनली पहली बार John Abraham ने pathaan फिल्म को लेकर कुछ बात कही है और जो कुछ भी कहा है उसे सुनने के बाद यही लगता है कि John Abraham ये बयान भी ना देते तो ठीक ही रहता, क्योंकि John Abraham के इस बयान से pathaan फिल्म की टीम में कितनी फूट है ये सामने आ चुका है। जी हाँ, अभी कुछ ही घंटे हुए कि John Abraham की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। एक इवेंट उन्होंने अटेंड किया था pathaan फिल्म के बारे में। जब इस इवेंट में उनसे पूछा गया तो वो उठकर चले गए। उन्होंने pathaan फिल्म पर सवाल को इग्नोर किया। pathaan फिल्म का जब trailer रिलीज हुआ तो shahrukh, deepika सभी लोग एक्टिव है। वहीं बात करें John Abraham की तो John Abraham ने trailer रिलीज पर बस अपने इंस्टाग्राम से इसका trailer शेयर करके अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। इसके अलावा उन्होंने pathaan फिल्म को लेकर कुछ भी नहीं कहा है। अब फाइनली John Abraham ने एक नोट शेयर किया है अपने इंस्टाग्राम से, जिसमें उन्होंने pathaan फिल्म के लिए आदित्य चोपड़ा और सिद्धार्थ आनंद यानी कि pathaan के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर्स, इन दोनों को thanks कहा है। इस पूरे नोट में कहीं भी shahrukh khan का जिक्र ही नहीं है। deepika padukone को भी thanks नहीं किया गया है। इससे साफ पता चलता है कि John Abraham और shahrukh khan में कितनी बड़ी फूट है। John Abraham ने लिखा, मेरे पूरे करियर में सही मोमेंट और सही पल, स्पेशल पल अभी का ही है। pathaan को जिस तरह का रिस्पॉन्स मिला उसे देखकर। इस फिल्म को बनाने में बहुत हार्डवर्क लगा है और ये बहुत बड़ी फिल्म है। आदित्य चोपड़ा ने मुझे मेरे करियर के बेस्ट रोल्स दिए हैं और मैं ये देखने के लिए बेताब हूँ कि सिद्धार्थ आनंद ने इस फिल्म को कैसा रूप दिया है। pathaan फिल्म के लिए मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, बट अभी बस मैं यही कहूँगा कि 25 जनवरी का इंतज़ार करो और देखते हैं कि फिल्म क्या कमाल करती है। कुछ इस तरीके से John Abraham ने pathaan का जिक्र किया, आदित्य चोपड़ा जो फिल्म के प्रोड्यूसर हैं उनका जिक्र किया, सिद्धार्थ आनंद जो फिल्म के डायरेक्टर हैं उनका भी जिक्र किया, बट shahrukh, deepika और बाकी स्टार कास्ट को ज़रा भी thanks नहीं। यानी कि John के लिए अगर pathaan फिल्म को लेकर कुछ खास है तो वो सिर्फ डायरेक्टर और प्रोड्यूसर, को स्टार्स बिल्कुल नहीं। और सबसे बड़ी बात, जब को स्टार shahrukh khan हो, shahrukh khan को कैसे कोई इग्नोर कर सकता है, ये John Abraham ने करके दिखा दिया है।